Hi friends, welcome to my YouTube channel. अगर आप भी होली में वही सेम तरह के मालपुआ खा के बोर हो गए हैं तो क्यों ना हम एक नई तरीके का मालपुआ बना के तैयार करें, जिसे हमने गाजर से बनाया है। पुआ इतना सॉफ्ट होता है ना कि मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधी किलो के करीब गाजर ले लिया है। तो इसका हमने छिलके उतार के इसे अच्छे से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे बारीक बारीक कट कर लेंगे क्योंकि इसे हमें पीसना है। तो इसे हम क्या करेंगे, बारीक से इसे कट कर लेंगे। तो सारे गाजर को ऐसे ही कट कर लेते हैं। तो ये देखिए गाजर को हमने कट कर लिया। अब हम इसे मिक्सर जार में डालेंगे। तो सारे गाजर को मिक्सर जार में डालेंगे। अब हम किस क्या करेंगे, एक कप के करीब यहाँ पे मैंने दूध लिया है, तो इसे भी हम मिक्सर जार में डालेंगे। आप चाहे तो इस यहाँ पे पानी भी ले सकते हैं, लेकिन दूध से ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे अब हम बंद करके इसे बारीक से हम पीस लेंगे। तो इसे स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया। तो हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो मिक्सर में जो बचा हुआ है ना, तो उसमें हल्का सा दूध डाल के इसे अच्छे से धो के हम इसमें डाल देंगे ताकि कोई भी इसमें वेस्ट ना हो। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छे से फेंटते हुए मिक्स कर लीजिए। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। ध्यान रहे इसमें कोई भी ना गुठलियाँ ना रहे। तो अब हम इसमें एक कप यहाँ पे मैंने सूजी लिया है। तो यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी ली है। तो सूजी को हम इसमें डालेंगे। अब हम सेम मैदा लेंगे। तो जितना हमने सूजी लिया है ना, उतना ही हमें मैदा लेना है। तो इसे भी हम इसमें डालेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच के करीब मिल्क पाउडर लेंगे। इससे ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें दो चम्मच के करीब नारियल पाउडर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच नारियल पाउडर लिया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। तो मैं इस मालपुआ को ना चाशनी में भिगो के बनाने वाली हूँ। अगर आपको ऐसी बनाना है तो इस स्टेज पे आप और भी इसमें चीनी डाल सकते हैं। तो इसे अब क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे ऐसे ही चलाते हुए मिक्स कर लीजिए। ध्यान रहे इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है।
तो अब हम क्या करेंगे, इसे ढक के आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि सूजी ना अच्छे से फूल जाए। तो चलते हैं दूसरी तरफ, इधर चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन चढ़ा लिया है, इसमें हम एक कटोरी के करीब चीनी डालेंगे। सेम कटोरी से हमें एक कटोरी पानी डालना है। साथ में हमने दो से तीन यहाँ पे इलायची लिया है, इससे ना इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। तो देख सकते हैं चाशनी में उबाल आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को स्लो कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तो बस चाशनी ना हमारी बनके तैयार है, इसे और ज़्यादा नहीं पकाना है। तो गैस को कर देते हैं बंद। तो देख सकते हैं चाशनी हमारी बनके तैयार है। तो ऐसे ही हमें पतली वाली चाशनी बना के तैयार करना है। बस ये हल्का सा ना ऐसे टच करके देखिए, ये जब चिपचिपा हो जाए तो चाशनी बनके तैयार है। तो यहाँ पे इसे कवर किए हुए आधा घंटा हो गया है। तो इसे हम क्या करेंगे, अब एक बार अच्छे से चला लेंगे। तो इसे हमें अच्छे से फेंटना है। तो इसे ऐसे ही दो से तीन मिनट तक लगातार फेंटते रहें ताकि ये ना अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो इसे चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट तक लगातार ऐसे फेंटना है। तो ये देखिए हमने इसे दो से तीन मिनट के लिए फेंट लिया है। तो ये हल्का सा ना गाढ़ा लग रहा है। तो इसमें हमें क्या करना है, दो से तीन चम्मच के करीब दूध डालेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा दूध नहीं डालना है इसमें, क्योंकि इस बैटर को ना तो हमें बहुत ज़्यादा पतला बनाना है और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा बनाना है। तो बस ऐसे ही हमें बैटर बना के तैयार करना है। तो देख सकते हैं हमारा परफेक्ट बैटर बन के तैयार है। तो ऐसे ही आपको भी बैटर बनाना है। अगर ये पतला बनेगा ना तो मालपुआ बनाते हैं टाइम ये फैल जाता है। तो यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छा सा पहले गर्म होना चाहिए, फिर गैस को स्लो कर दीजिए और फिर अब एक एक चम्मच हम बैटर उठाएंगे और आराम से तेल में डालते जाएंगे। तो ऐसे ही एक एक चम्मच बैटर को लेते जाएं और ऐसे तेल में एक ही साइड डालते जाएं। तो ये देखिए टोटल हमने यहाँ पे चार मालपुआ डाला है। तो इसे क्या करेंगे, पहले एक से दो मिनट के लिए एक साइड से सीखने देंगे। तो देख सकते हैं इसका जो नीचे से ना हल्का सा कलर चेंज हो गया है। तो इसे हम पलट देते हैं। तो गैस को अब मीडियम कर देंगे। तो मीडियम आंच पर इसे हमें फ्राई करना है। तो इसे हम तेज़ आंच पे फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो ना ये जल जाएगा। तो इसे ऐसे ही उलट पुलट के दो से तीन बार इसे हमें अच्छे से फ्राई होने देना है। तो देख सकते हैं मालपुआ में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे।
तो सारे मालपुआ को हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने टिश्यू पेपर लिया है, इस पे क्योंकि ना तेल ज़्यादा रहता है तो टिश्यू पेपर से ना सारा तेल ये सोख लेगा। तो सारे मालपुआ को निकाल लेते हैं और फिर से हमें ऐसे ही मालपुआ को बनाना है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर आ गया है ना। ये जब चाशनी में जाएगा ना ये तो बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा। तो फिर से हम क्या करेंगे, गैस को स्लो कर देंगे। फिर से हम एक एक चम्मच बैटर उठाते जाएंगे और ऐसे ही एक एक चम्मच इसमें डालते जाएंगे। तो तेल में एक बार में जितना आए उतना आप मालपुआ बना के तैयार कर सकते हैं। तो बस ध्यान रहे, इसे स्लो आंच पे पहले इसमें डालिए, फिर गैस को मीडियम कर दीजिए और मीडियम आंच पर फिर अच्छे से उलट पुलट के दो से तीन बार इसे अच्छे से फ्राई होने देते हैं। तो जो मालपुआ बन गया है ना, उसे हम क्या करेंगे, चाशनी में डालेंगे। तो एक एक मालपुआ को उठाते जाइए, चाशनी में डुबोते जाइए। तो ये देखिए हमने मालपुआ को चाशनी में डाल दिया। तो इसे एक बार पलट देते हैं ताकि दोनों साइड से ना अच्छे से ये डीप हो जाए। तो बस गाजर का मालपुआ बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी सा लगता है खाने में। जब इस तरह का आप मालपुआ बनाएंगे ना तो गारंटी है आप हमेशा इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो इसे मैं एक बार तोड़ के दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट है। तो ये मालपुआ ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है खाने में, मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है बिल्कुल। तो ये देखिए कितने आराम से ये टूट जाता है। तो देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है देखने में। तो अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।